हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम बात करेंगे south indian bank की टुडे लेटेस्ट अपडेट के बारे में। यहाँ पे जो कल के दिन 20% का upper circuit लगा था, उसके साथ इस समय शेयर 10 रुपये 20 पैसे पे ट्रेड कर रहा है। आज के दिन थोड़ी बहुत गिरावट इसमें जरूर देखने को मिली। एंड यदि आप देखें तो कल के दिन तो यहाँ पे upper circuit था, 20% के अराउंड का upper circuit एक बहुत बड़ी तेजी की तरफ यहाँ पे इंडिकेशन दे रहा है, क्योंकि कल के दिन निफ्टी बैंक में भी एक बहुत अच्छी तेजी आई। एंड यदि इन्वेस्टरों की माने तो 83% जो इन्वेस्टर है वो अभी यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी की सलाह दे रहे हैं। 14% इन्वेस्टर सेलिंग की बोल रहे हैं, बकाया के 3% इन्वेस्टर बोल रहे हैं कि आप यहाँ पे south indian bank को होल्ड कीजिए। जबकि इसके लेटेस्ट क्वार्टर के जो रिजल्ट्स हैं वो एकदम यहाँ पे बेहतरीन आए थे। 1621 करोड़ की कंपनी ने यहाँ पे इंटरेस्ट के द्वारा अर्निंग प्राप्त की है, जबकि यहाँ पे जो लास्ट क्वार्टर में 1635 करोड़ की थी। एंड अदर इनकम यदि आप देखें तो वो 203 करोड़ से बढ़ के 246 करोड़ हो चुकी है। तो आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे कितनी अच्छी पॉजिटिविटी है। लास्ट क्वार्टर के बेसिस पे यदि टोटल इनकम को यदि कंपेयर किया जाए तो यहाँ पे 1839 करोड़ से वो यहाँ पे बढ़ते हुए 1868 करोड़ जा पहुंची है। तो एक अच्छी पॉजिटिविटी यहाँ पे सामने निकल के आई है। नेट प्रॉफिट यदि इस समय कंपनी का कंपेयर करें तो वो भी यहाँ पे 115 करोड़ है। हाँ, लास्ट क्वार्टर में 272 करोड़ जरूर था, लेकिन अभी भी कंपनी एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट करके दे रही है। तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। उसके साथ हम एनपीएस पे जरूर यहाँ पे चर्चा करेंगे। जब भी हम बैंकिंग सेक्टर की बात करते हैं तो हमें नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स भी चेक करने होते हैं। इस समय यदि आप नॉन परफॉर्मिंग एसेट देखें तो गिरावट आई है, जो यहाँ पे पॉजिटिविटी दिखाता है। यदि आप मार्च क्वार्टर में देखें नॉन परफॉर्मिंग एसेट तो वो 3648 करोड़ के थे। Then यदि इस समय देखें तो वो 3798 करोड़ के हैं। ग्रॉस एनपीए की अभी हम बात कर रहे हैं। साथ साथ यदि आप ग्रॉस एनपीए परसेंटेज देखें तो वो काफ़ी कम रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर 0.03% की गिरावट है। 5.90 से इस समय 5.87% ग्रॉस एनपीए पहुंच चुका है। जबकि नेट एनपीए भी देखें तो परसेंटेज वाइज एक अच्छी पॉजिटिविटी यहाँ पर समझ आ रही है। नेट एनपीए 2.87% है एंड 2.97% लास्ट क्वार्टर में रहा करता था। तो यहाँ पे यदि आप परसेंटेज बेसिस पे देखें, क्योंकि नेट एनपीए हमें परसेंटेज बेसिस के हिसाब से ही देखने चाहिए, तो यहाँ पे दोनों जगह पॉजिटिविटी समझ में आ रही है। एफआईआईज की बात करें तो एफआईआईज ने भी इसमें अपना स्टेक बढ़ाया है south indian bank में, जबकि एफआईआईज के पास मार्च 2022 तक जो स्टेक चलता था वो 7.36 था। Then यदि आप इस समय देखें तो 0.08% की वृद्धि की है एंड इस समय 7.45% का स्टेक इन्होंने कर लिया है। तो यहाँ पे एफआईआईज ने माल बढ़ाया। डीआईज की बात करें तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टरों ने यहाँ पे माल की थोड़ी सी बिकवाली की है। 16.52% का स्टेक लास्ट क्वार्टर मार्च में रहा करता था। Then यदि आप इस समय देखें तो 16.12% का स्टेक अभी फिलहाल में बचा है। पब्लिक के द्वारा यहाँ पे माल को एक्वायर किया जा रहा है एंड पब्लिक ने यहाँ पे माल की बाइंग की है। रिटर्न्स देखें तो पॉजिटिव रिटर्न्स हमें लास्ट 2 ईयर के बेसिस पर सारे रिटर्न्स इसके समय पॉजिटिव चल रहे हैं। तो एक पूरे बैंकिंग सेक्टर के साथ मैं इस शेयर में एक अच्छी पॉजिटिविटी की आशंका करता हूं। एंड यदि यहां से देखें तो आज के दिन यहां पे 30 करोड़ शेयरों के वॉल्यूम भी आने को देखें, लास्ट जितने भी वॉल्यूम्स हैं यदि देखें तो सभी को इसने क्रॉस कर दिया। एक बड़े वॉल्यूम, एक बड़ी पॉजिटिविटी की तरफ इंडिकेट तो करते ही करते हैं।
साथ साथ यदि आप देखें तो 2-2 करोड़ के वॉल्यूम आ रहे थे, then इस समय डायरेक्ट यहाँ पर 30 करोड़ के वॉल्यूम देखने को मिले हैं, जिस कारण से यहाँ पे जो डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिला है वो लगभग लगभग 51% बीएसई के काउंटर पर, एंड यदि हम एनएसई के काउंटर पर बात करें तो वो भी लगभग लगभग यहाँ पर 40% की डिलीवरी परसेंटेज रहने वाली है। 25 करोड़ से ज़्यादा शेयरों की क्वांटिटी ट्रेडिंग एंड 10 करोड़ से ज़्यादा की यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है। मैं आपको लगातार बताता रहा हूँ कि बैंकिंग सेक्टर में एक अच्छी तेज़ी की तरफ इंडिकेशन है एंड यदि इस समय देखें तो लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। बिग शार्क पोर्टफोलियो इन्वेस्टरों में देखें तो एसी का इंस्टीट्यूशन पार्टनरशिप एलपी की इसमें 2.4% की हिस्सेदारी है एंड साथ साथ एक और इसका की तरफ से 1.21% की हिस्सेदारी south indian bank की इन्होंने बना रखी है। जो यहाँ पे एक आप बोल सकते हैं प्राइवेट सेक्टर के द्वारा किए गए इन्वेस्टमेंट में से सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे देखने को मिलती है। उसके साथ यदि आप यहाँ पे एमओ सेक्शन में देखें तो आफ्टर मार्केट ऑर्डर में हमें बाइंग के लिए काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखने को मिलती है। 1 करोड़ से ज़्यादा के शेयर बाइंग के लिए लगे हुए हैं एंड जो भी लेटेस्ट न्यूज़ होंगी south indian bank से रिलेटेड वो आपके लिए यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दी जाती है। बकाया यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को यहाँ पर लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट टाइम हो चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब कर दें। अभी हम मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।